हाय गाइस, मैं तान्या आपका हमारे channel MT resin arts India में स्वागत करती हूँ। बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी मोल्ड्स के साथ कैसे काम किया जाता है, हम इसको आगे कैसे लेके जाएं, कितने तरह के पिगमेंट्स होते हैं, कैसे इसको मिक्स करना होता है। तो आज हम अच्छे से समझाने की इस वीडियो में पूरी कोशिश करेंगे कि आप कैसे स्टार्टिंग से लेके एंड तक एक प्रोडक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो प्लीज़ पूरा देखिएगा। इस तरह के मोल्ड्स आते हैं, अपॉक्सी आती है एंड कुछ पिगमेंट्स होते हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इन सब को मिक्स करके और इन सब की हेल्प से हम इस तरह से फाइनल प्रोडक्ट्स को तैयार करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको अच्छे से बताने की कोशिश करेंगे कि ये सब कुछ हमने कैसे बनाया है, आपको क्या क्या चाहिएगा। सबसे पहले ज़रूरी है वेट मशीन, क्योंकि हमारा रेजिन और हार्डनर वो वेट से ही जाता है। अगर आप इसको वेट से नहीं करेंगे तो ये ढंग से नहीं सूखेगा। तो इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो होती है वेट मशीन। उसके बाद कुछ कलर्स चाहिएंगे जो आपको हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएंगे। काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं कि इन कलर्स में क्या डिफरेंस है, कौन सा क्या कलर है, तो हम इस वीडियो में आपको अच्छे से बताने की कोशिश करेंगे स्टेप बाय स्टेप, थोड़े थोड़े पार्ट में। तो प्लीज़ बिना स्किप करिए देखिएगा। सबसे पहली जो हमारी बेसिक नीड होती है वो होती है वेट मशीन की। ये यहाँ से ऑन हो जाएगी। जब भी आप इसको यूज़ करते हैं आपको ये ध्यान में रखना है कि कभी भी बिना सरफेस के, मतलब कि इसको हाथ में कभी भी ऑन नहीं करनी है। इसको ये अच्छी जगह पे रखी हुई हो तभी इसको ऑन करना, अनदर नहीं तो ये ख़राब हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बात, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमारा जो अपॉक्सी है वो वेट से ही कैलकुलेट होगा, वेट से ही कैलकुलेट होगा। अगर आपने कप से या किसी और तरीके से इसको कैलकुलेट करने की कोशिश की तो ये आपका कभी भी सूखेगा नहीं, ठीक है। और इसका हमारा जो रेशो है रेजिन और हार्डनर का वो 3:1 है। आप इस तरह से समझ लीजिए कि अगर आपने 10 ग्राम हार्डनर लिया है तो इंटू 3, इन 3 गुना आपको रेजिन लेना होगा। मतलब 10 ग्राम हार्डनर लिया है तो आपको 30 ग्राम रेजिन लेना पड़ेगा। अब हम काम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने मशीन को चालू किया, डिस्पोजेबल कप, इसको ऑन किया। उसके बाद आपको ज़ीरो पे लाना है, इसके लिए आपको टेयर करना होगा। देख लीजिए मशीन ज़ीरो पे आ चुकी है। अब हम बहुत सारी चीज़ें बनाने वाले हैं ट्रायल के लिए, आप सबको बताने के लिए। तो मैं 20 ग्राम हार्डनर ले रही हूँ।
ये देखिए 20 ग्राम मैंने हार्डनर को ले लिया है। अब मैं इस मशीन को फिर से ज़ीरो करूँगी। 1-2 ग्राम ऊपर नीचे होता है, कोई बात नहीं। वापस में मैंने ज़ीरो किया है। अब मैंने 20 ग्राम हार्डनर लिया है तो इंटू 3 मतलब 3 गुना, तो मैं अब 60 ग्राम रेजिन लूँगी। ये MT resin arts India का रेजिन है। 60 ग्राम मुझे रेजिन लेना है। ओके, हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप रेजिन और हार्डनर लेते हैं तो आप हार्डनर हमेशा पहले कप में डालिए, उसके बाद रेजिन डालिए। इससे आपका जो मिक्स है वो अच्छे से हो पाएगा। दूसरी चीज़, आप जिस भी बाउल में रेजिन हार्डनर ले रहे हो, जिस भी कप में ले रहे हो, हमेशा ध्यान रखो कि आप जितना भर रहे हो उससे आपका कप साइज़ बड़ा होना चाहिए। जब हम रेजिन एंड हार्डनर को मिक्स करते हैं तो इसका रिएक्शन होता है। रिएक्शन होके इसकी जो फ्यूम्स या गैस जो भी बाहर निकलती है, अगर इसको स्पेस नहीं मिलता है ना बाहर निकलने का, तो ये अंदर ही जम जाती है। तो आप जिसमें भी इसको मिक्स कर रहे हैं, आप थोड़ा सा बड़ा लेने की कोशिश करें। अब हमने ले लिया, अब हम इसको ऑफ कर देंगे। ओके, अब हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। हमें कम से कम 5 से 10 मिनट तक इसको अच्छे से मिक्स करना है और बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं, बहुत ज़्यादा धीरे भी नहीं, आराम से इसको मिक्स करना है जब तक कि ये एकदम क्लियर ना हो जाए। अभी आप देखो ये धुंधला धुंधला दिख रहा है, राइट। अब जब तक ये एकदम क्लियर नहीं दिखेगा ना, मुझे इसको अच्छे से मिक्स करना है। देखिए अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और आप देख सकते हैं कि एकदम क्लियर हो चुका है। पहले जो धुंधला धुंधला ऐसे दिख रहा था अब वो नहीं दिख रहा है, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। ठीक है, अब वेट मशीन का कोई भी काम नहीं है तो अब मैं इसको साइड में रख दूँगी। बेसिकली हम जो काम करते हैं इसके अंदर 3 से 4 पिगमेंट्स जो है वो मेन रोल निभाते हैं। ऐसे तो बहुत सारे रेजिन पिगमेंट्स आते हैं, बट अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए 3 से 4 जो बेसिक पिगमेंट होते हैं वो है पेस्ट पिगमेंट, जो पहला पिगमेंट मैं आपको बताना चाहती हूँ। ये ऐसे लिक्विड फॉर्म में होता है, पेस्ट फॉर्म में होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
दूसरा जो पिगमेंट है वो होता है पर्ल पिगमेंट। ये पाउडर फॉर्म में होता है और थोड़ा सा इसमें देखिए शाइन है, आप देख पा रहे होंगे पाउडर में। थर्ड होता है ये ग्लिटर, ये सिर्फ चमकी होती है अगर हम बेसिकली गए तो ये होता है ग्लिटर। लास्ट ये होलोग्राफिक होता है। देखिए इसके अंदर आप सतरंगी चीज़ देख सकते हैं, इसलिए इसको होलोग्राफिक बोलते हैं। और गोल्ड फ्लेक्स, गोल्डन फ्लेक्स। तो अब हम काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमने पेस्ट पिगमेंट से अगर कुछ बनाया है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ। ये चीज़ ये हमने ट्रांसपेरेंट पेस्ट पिगमेंट से बनाई है। आप देख सकते हैं ये चीज़ हमने ट्रांसपेरेंट पेस्ट पिगमेंट से बनाई है। आप इसके आर पार देख सकते हैं, इसलिए इसको ट्रांसपेरेंट पिगमेंट कहते हैं। इधर से उधर आप देख सकते हैं क्लियरली, इसलिए इसको ट्रांसपेरेंट कहते हैं। ये हमने ग्रीन पर्ल पिगमेंट से बनाया है, इसकी शाइन देखिए आप। ये हमने ग्रीन पर्ल पिगमेंट से बनाया है। ये हमने पेस्ट कलर से बनाया था, ये देखिए ये भी पेस्ट कलर की हेल्प से बना है। मैं आपको सभी चीज़ें सब कलर्स में बना के बताऊंगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। हमने जितना भी रेजिन मिक्स किया है हम उसको 3 से 4 छोटे छोटे भागों में डिवाइड कर लेंगे ताकि हमें जो जो कलर मिक्स करना है उन कप्स में हम मिक्स कर सकते हैं। मैं इसको अभी 5 भागों में डिवाइड कर रही हूँ ताकि मैं आपको हर कलर के बारे में जानकारी दे पाऊँ कि कौन सा कलर मिक्स होता है, कैसा लगता है। आपके पास इसमें काम करने के लिए आधा घंटा है, आप आराम से आधे घंटे तक इसमें काम कर सकते हैं। और थोड़ा बहुत रेजिन मैंने मेरे कप में भी रखा है, ठीक है। ओके, सबसे पहले मैं आपको TP blue, transparent blue paste colour के साथ काम करना बता रही हूँ। टीपी ब्लू के साथ आप जब काम करते हैं किसी भी ट्रांसपेरेंट कलर के साथ, तो आप ध्यान रखिए कि आप बिल्कुल हल्का सा पिगमेंट लीजिए। आप बिल्कुल थोड़ा सा अगर नहीं लोगे ना, लाइक देखो मैंने कितना सा इतना सा लिया है, अगर आप बिल्कुल थोड़ा सा नहीं लोगे ना तो फिर ये ट्रांसपेरेंट नहीं रहेगा, फिर वो ओपेक हो जाएगा। ओपेक मतलब जैसा कि नॉर्मल कलर होता है, ये ओपेक कलर है। ट्रांसपेरेंट जो मैंने आपको बताया था इधर से उधर जाता है। तो जब मैंने टीपी ब्लू लिया है, इतना सा कलर इतने सारे रेजिन में, ठीक है, इसको डाला और मिक्स।
देखिए अब मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, मेरे काफ़ी कस्टमर्स की मेरे पास क्वेरी आती है कि मैम हम जब एक ही कोस्टर में या एक ही मोल्ड में अगर दो कलर डालते हैं तो वो मिक्स हो जाते हैं, हमारा सेपरेट सेपरेट नहीं दिखाई देता है। जैसे कि मेरा ये है, आप इसमें देख सकते हो कि इसमें सेपरेट सेपरेट कलर्स दिखाई दे रहे हैं। तो इसके पीछे 2-3 रीजंस मैं आपको बताती हूँ कि ये सेपरेट सेपरेट मेरे पास कैसे रह जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपका 5 mm का मोल्ड है तो आप उसमें 2 mm फर्स्ट जो आप लेयर बना रहे हो उसमें 2 mm तक ही भरिए, फिर उसको 7-8 घंटे सेमी मोल्ड को पूरा सूखना नहीं देना है, थोड़ा बहुत जब वो सूख जाए ना उसके बाद हम उसमें क्रिस्टल रेजिन डाल देंगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप मोल्ड पूरा भर देते हो ना तो कलर ऐसे मिक्स हो जाता है। सेकेंड चीज़ ये होती है कि आप थोड़ा सा ये रेजिन है ना टाइम के साथ धीरे धीरे गाढ़ा होता है, अगर आप दो पतली चीज़ों को मिलाओगे तो वो ऑफकोर्स मिक्स होगा, पर वही अगर आपने थोड़ा गाढ़ा होने के बाद उसको मोल्ड में डाला है तो वो मिक्स थोड़ा इतनी आसानी से नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा मैं आप एक गोल्ड फ्लेक के साथ बनाऊंगी, बिल्कुल थोड़ी सी लूँगी मैं, और मैंने इसमें इसको डाल दिया। मुझे ज़्यादा लग रही थी तो मैंने हटा दिया, ठीक है। ये जैसे जैसे मैं इसको मिक्स करूँगी ना रेजिन में, ये अपने आप टूटती जाएगी, देखिए। अब मैं जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है तो मैं आपको एक पॉप सॉकेट बनाना बताती हूँ। पॉप सॉकेट बनाने के दो तरीके होते हैं। ये रहा पॉप सॉकेट मोल्ड, ये पॉप सॉकेट मोल्ड है हमारे पास। मैं इन कप को हटा देती हूँ यहाँ से ताकि आप देख पाएँ। और एक डायरेक्ट पॉप सॉकेट, मैं आपको दोनों तरीके से ये काम करना बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले ये हमारे पास, इसका रेजिन मैं कम कर लेती हूँ because मुझे इतनी रेजिन की ज़रूरत नहीं होगी। ओके, ये मैंने रेजिन लिया, इसके अंदर मैं डालूंगी होलोग्राफिक कलर, होलोग्राफिक चंक, इसको होलोग्राफिक चंकी ग्लिटर बोलते हैं। मैं इसको इसके अंदर मिक्स कर दूंगी। ये आपकी ऊपर है कि आप इसको कितना डालना चाहते हैं, ठीक है। मिक्स कर दिया अच्छे से। क्वांटिटी कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप कितना डालना चाहते हैं। उसके बाद हम इसमें, इसको पूरा नहीं भरना है पहली बात, थोड़ा बहुत भर दिया एंड छोड़ दिया।
हम जब सब कल जब 6-7 घंटे हो जाएंगे ना हमारा इसको, तब हम इसको पूरा भरेंगे क्रिस्टल रेजिन से। दूसरा, जब ये पूरा सूख जाएगा ना, हम पूरा मोल्ड बना देंगे, फिर पूरा सूख जाएगा, फिर या तो फिर आप अपॉक्सी की हेल्प से या फिर फेविक्विक की हेल्प से इसको पॉप सॉकेट पे चिपका सकते हैं। एक तो हो गया पॉप सॉकेट मोल्ड की हेल्प से बनाना, एक मैं आपको डायरेक्ट करके बताती हूँ। जैसे कि ये हमारा वाइट वाला पॉप सॉकेट है, मैं ये ब्लैक पे करके बता रही हूँ क्योंकि ऐसा आप डायरेक्ट इसके ऊपर ऐसे डाल दो, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डाला मेरा भी, और इसको ऐसे चारों तक, चारों दिशाओं में ऐसे फैला देना है, थोड़ा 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 थोड़ा। ये देखिए अभी एकदम ऐसा प्लेन पॉप सॉकेट था। मैं जब कल ये सूखेगा तो मैं आपको बताऊंगी कि कितना प्यारा लग रहा है। आप ऐसे बना के बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। एक मेरे पास फ्लावर शीट है, मैं आपको वो भी रख के क्लियर रेजिन डाल के बता देती हूँ। ये मेरे पास थोड़ा सा बचा है तो मैं डाल सकती हूँ, तो मैं इसमें डाल रही हूँ, ठीक है, ओके। ये मेरे पास एक, आप रियल फ्लावर्स भी डाल सकते हैं। ये मेरे पास एक फ्लावर शीट है, आप मुझसे ये शीट ऑर्डर करके मंगा सकते हैं, और रियल फ्लावर्स भी आते हैं। मैं एक मिनट आपको बता देती हूँ। इस तरह के रियल फ्लावर्स भी, ये रियल फ्लावर्स है जो सुखाए जाते हैं और बाद में आप इनको रेजिन में डाल सकते हैं, ठीक है। ये आप मेरी वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप इसको मंगा सकते हैं। अभी मैं शीट की हेल्प से बना रही हूँ और मैं अभी ये पिंक कलर वाला बनाऊंगी। सीजर की हेल्प से मैं इसको कट कर लूँगी
वीडियो में दिखाओ ना,
और मैं साइड में इसको एकदम ऐसा ज़रूरत तो नहीं होती है, पर अगर आप फिर भी अगर गोल शेप में काटना चाहें तो काट दिया। ये जो हमारा क्लियर रेजिन है, ये हमने लिया क्लियर रेजिन, इसके ऊपर ऐसे कर दिया।
वीडियो में दिख रहा है।
हाँ, उसके ऊपर हम एक प्लेन पॉप सॉकेट लिया, इसके ऊपर हमने जहाँ हमें चिपकाना है वैसे हमने इसको चिपका दिया। आप चाहे तो रियल फ्लावर्स भी ले सकते हैं, आप चाहे तो इस तरह की शीट भी ले सकते हैं। ऑफ कोर्स रियल फ्लावर ज़्यादा सुंदर दिखेगा। और उसके ऊपर ऐसे थोड़ा सा अपॉक्सी क्लियर वाला मैंने डाल दिया और इसको हम चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे, ठीक है।
तो अब आप देख पा रहे होंगे कि बीच में एक प्लेन पॉप सॉकेट पड़ा है और दोनों कॉर्नर्स पे रेजन के साथ काम हुआ हुआ पॉप सॉकेट पड़ा है। कितना खूबसूरत दिख रहा है, फ़र्क आपकी आंखों के सामने है। ओके, अब हमारा ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, तो मैं कुछ ऐसा बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो let's see, मैं ये वाले दोनों कप्स यूज़ करने वाली हूँ, बट थोड़ा जगह नहीं है मेरे पास। ओके, ये चीज़ हमने यहाँ रखी। सबसे पहले हमने टीपी ब्लू कलर लिया। याद रखिए आपको पूरा नहीं भरना है, थोड़ा थोड़ा ही भरना है। हम ऐसे हर एंगल तक हम पहुँचा देंगे। ओके, फिर जो हमारी गोल्डन फ्लेक्स है हम वो डाल देंगे यहाँ पे। अगर आपको गोल्डन फ्लेक्स कम लग रही है तो आप इसमें और भी गोल्डन फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं, बट मुझे सही लग रहा है। और अब आप जैसे इसको जो भी कलर, जैसे मैं चाहती हूँ कि ऐसे जिस भी तरह से आप मिक्स करना चाहो वो आप दे सकते हो। अभी हमको इसमें पूरा नहीं भरना है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आप अगर 5 mm का आपका मोल्ड है तो उसका 2 mm भर लीजिए, 3 mm हम बाद में क्रिस्टल रेजन डाल के फिल करेंगे। उससे क्या होगा, अगर अभी मैं इसको पूरा भर दूंगी ना तो ये मिक्स हो जाएंगे आपस में, पर मुझे मिक्स नहीं दिखाने। ओके, अब मैं जैसे कि ये पिंक कलर में है, मैं इसमें आपको ग्रीन कलर का बना के बताती हूँ। मेरे पास रेजन है, बिल्कुल थोड़ा सा रेजन मैं अपने दूसरे कप में लूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा। उसमें ये वाला कलर जो है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ये ओपेक कलर है, ठीक है। ये इतना सा कलर लिया मैंने, ये भी ज़्यादा है, बिल्कुल थोड़ा सा कलर लेना है because epoxy में इतना कलर नहीं जाता है। ओके, अब मैं इसमें ये ग्रीन कलर डाल दिया मैंने।
एक बात जो आपको काम करते हुए ध्यान रखनी चाहिए कि आपका जो सरफेस है वो लेवल में होना चाहिए। अगर वो लेवल में नहीं होगा तो आपका मोल्ड अच्छे से भरा नहीं जाएगा, एक तरफ से बड़ा एक तरफ से छोटा ऐसा होगा। मैंने लिया और इसको मैंने चारों तरफ फैला दो। और अगर आपको लग रहा है, जैसे मेरे जो लग रहा है कि थोड़ा सा कम हो गया, तो थोड़ा सा रेजिन डाला, कलर्स के साथ थोड़ा सा मिक्स किया। ओके, तो ये हमारा मोल्ड हमने भर दिया। अब रुकना, ये थोड़ा सा ऑफ बीट ले रही हूँ। अब हम कीचेन बनाएंगे with the help of pearl and glitter. मैं एक मून में आपको पर्ल के साथ काम करके बताऊंगी और एक मून में आपको ग्लिटर के साथ काम करके बताऊंगी, ताकि आपको इन दोनों में जो डिफरेंस है वो आपको अच्छे से समझ में आए। ठीक है, ये वाली जो स्टिक्स होती है जो मैं यूज़ कर रही हूँ, ये रीयूजेबल स्टिक्स होती है। लाइक जब अपॉक्सी सूख जाएगी ना, फिर आप इसको ऐसे थोड़ा सा मोड़ोगे तो जितनी भी अपॉक्सी होती है वो निकल जाती है और आप फिर इसको बार बार यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा पर्ल पिगमेंट लिया, ये मेरा इतना रेजन है, आप देख सकते हैं, डाला, मिक्स किया। हमने ये पर्ल पिगमेंट मिला दिया था अपॉक्सी में। अब हम इसको ऐसे मून मोल्ड में डाल रहे हैं। आप इसको चाहे तो पेंडेंट बना लीजिए, चाहे तो इयररिंग बना लीजिए, की चेन बना लीजिए, कुछ भी बना सकते हैं। ये चाहे तो आप पूरा भर सकते हैं, ये बड़ा मोल्ड नहीं है, आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप चाहे तो पूरा भर दीजिए और आप चाहे तो आधा भरिए।
ओके, हमने इसके कान इससे भर दिए हैं। एक कप में मैं ग्लिटर लूँगी। ये मेरे पास है गोल्ड ग्लिटर, मैंने कप में डाला। हमने सारे मोल्ड्स को फिल कर दिया है। अब हम इस कोस्टर मोल्ड में ऐसे फ्रेम क्रिएट करने वाले हैं। अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो आप अपनी फ़ोटो लगा दीजिए, आप जिसको भी गिफ्ट करना चाहते हैं फ़ोटो या कोई भी मेमोरेबल थिंग आप आराम से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम फ़ोटो बाद में डालेंगे, सबसे पहले हमें बेस क्रिएट करना होगा। जैसे कि हमने इसमें पर्पल कलर का किया था, आप देख सकते हैं। तो मैंने अपॉक्सी ली है और इसके अंदर मैं वाइट पर्ल पिगमेंट डालूंगी। ये मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देख लेना कि कहीं पे भी पाउडर या ऐसा कुछ रह ना गया हो, अच्छे से मिक्स हो गया। और उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे।
ओके, चारों तरफ अच्छे से फैला दिया। अब हम इन सारे प्रोडक्ट्स को 6 से 7 घंटे के लिए अच्छे से सूखने के लिए छोड़ देंगे। अच्छे से मतलब इसको ना पूरा सूखने देना ना पूरा गीला हुआ हुआ, मतलब ये बीच वाली कंडीशन में होना चाहिए। और फिर हम इसमें जो हमें सेकेंड लेयर कंप्लीट भरना है हम वो भरेंगे। आप देख सकते हैं कि कहीं कहीं बबल आए हुए हैं होते हैं, तो आप इस टॉर्च की हेल्प से उन बबल्स को आराम से रिमूव कर सकते हैं। इस टॉर्च की हेल्प से आपको बबल्स रिमूव करने होते हैं और एक ही जगह पे ज़्यादा देर फ्यूम को नहीं रखना होता है, एंड अदरवाइज़ ये जल सकता है। ठीक है, ये हो गया। सो अब हम हमारा सेकंड प्रोसीजर है वो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें चाहिएगी फिर से मशीन, because बिना मशीन के आप रेजिन के साथ काम नहीं कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है या आप अपने लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हैं। अभी मैं 30 ग्राम हार्डनर और इंटू 3 मतलब 90 ग्राम्स रेजिन लूँगी। ठीक है, अभी ये 0 है। आप देख सकते हैं कि ये हमारा कितना क्लियर हो चुका है। थोड़े बहुत बबल्स है बट ये अपने आप हट जाएंगे, और नहीं तो हमारे पास ब्यूटिन टॉर्च होती है। और अगर आप चाहते हैं कि ये और हो तो आप इसको 5 से 10 मिनट छोड़ दीजिए, काफ़ी हद तक के जो बबल्स होते हैं वो उसमें निकल जाएंगे उस टाइम पीरियड में। अब सबसे हम पहले हम क्या करेंगे, जिसके अंदर ये हमने ये देखिए कल हमने आधा ही भरा था, हमने इसको भी आधा ही भरा था, तो हमें जिसके अंदर क्रिस्टल रेजिन डालना है उसको फुल फिल करने के लिए हम सबसे पहले उसमें इसे ग्लास से भर देंगे। आपको हमेशा फुल कॉर्नर तक फिल करना है रेजिन को।
आपको हमेशा फुल कॉर्नर तक रेजन को फुल करना है, अदरवाइज क्या होगा, जो उसके जो कॉर्नर्स होंगे ना वो बहुत तीखे तीखे आएंगे, जो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। सो अब इसको मैं फुल भर दूंगी, बाहर भी नहीं आना चाहिए। देखिए मैंने इसको पूरा कॉर्नर तक भर दिया है। इसके अंदर भी मुझे और कुछ नहीं करना है, तो मैं इसको भी क्लियर रेजन डाल दूंगी। इन दोनों को मैंने पूरा पूरा फिल कर लिया है। अब मैं इसके अंदर सेम टू सेम लुक देने वाली हूँ। लाइक ऊपर का जो एक और लेयर है उसके ऊपर हम गोल्ड फ्लेक की लेयर डालने वाले हैं। तो मैंने कप ले लिया है। इस मशीन का वापस से कोई काम नहीं है, इसको मैं साइड में ले लूँगी। थोड़ा सा रेजन मैंने इस कप में ले लिया जितना मुझे लगता है कि लगेगा। ओके, थोड़ी सी गोल्ड फ्लेक्स। तो हम मिला रहे हैं और जैसे कि आपको पता है जैसे जैसे हम मिलाते जाएंगे गोल्ड फ्लेक्स छोटे छोटे पार्ट्स में ऑटोमेटिकली टूट जाती है। जैसे कि गोल्ड फ्लेक्स अच्छे से टूट चुकी है, अब हम इसके अंदर इसको पूरा फिल कर देंगे और इसको हर कॉर्नर तक अच्छे से लेके जाएंगे। अब हम इस कोस्टर में फ्रेम बनाने वाले हैं। तो हमने ये फोटो को यहाँ पे ऐसे प्लेस किया। सो इस तरह के ड्राई फ्लावर्स जो होते हैं उससे हम इसको और डेकोरेट कर सकते हैं।
सो हमने सब में रेजिन को फुल फुल भर दिया है और पीसेस में भी गोल्डन कलर डाल दिया है। अब हमारा लास्ट काम है कि जो भी बबल्स हैं उसको इस टॉर्च की हेल्प से रिमूव करना। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि टॉर्च को एक जगह पे ज़्यादा देर नहीं रखना है। अब हम 24 घंटे के बाद इन सबको डिमोल्ड करेंगे। सो गाइज, हम लोग पॉरिंग करने के 24 आवर्स बाद वापस मिल रहे हैं। सो अब हम इसको डिमोल्ड करेंगे। देखिए कितनी आसानी से ये डिमोल्ड हो जाता है।
सो I hope आप लोगों की काफ़ी क्वेरी सॉल्व हुई होगी। देखिए हमने पहले से भी कुछ पीसेस हमारे पास बना के रखे थे। ये सभी मोल्ड आपको हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है।